और हमारे साथ मुंबई से हमारे सहयोगी राजीव भी जुड़े हुए हैं, उनका रुख करेंगे। राजीव, जानकारी है कि इंडिया अलायंस ने जब डिनर किया साथ में बैठ करके सभी नेताओं ने, तो इस पूरे मुद्दे को लेकर के चर्चा हुई है one nation one election को लेकर के। हालांकि अभी तो कमेटी का ही गठन किया गया है, पूरी रिपोर्ट आएगी उसके बाद बिल पर विचार किया जाएगा। लेकिन इंडिया गठबंधन के बीच क्या बातें हो रही हैं, क्योंकि अगर वन नेशन वन इलेक्शन होता है तो एक नुकसान इसका यह भी है कि राष्ट्रीय और क्षेत्रीय पार्टियां जो है उसके बीच में मतभेद देखने को मिलेगा। क्या इस मसले पर भी चर्चा हुई है?
देखिए, बड़े परिप्रेक्ष्य में अभी चर्चा नहीं हुई है। जैसा कि अभी कुमार विक्रांत बता रहे थे कि नीतीश कुमार का जो बयान आया है, इसके अलावा अरविंद केजरीवाल का बयान आया है। कल इनफॉर्मल इंटरेक्शन था, वहां पर ये बात उठी थी, क्योंकि कल जब सेशन बुलाने की खबर सामने आई थी उसके बाद में इनफॉर्मल मीटिंग में ये बात नीतीश कुमार ने अपनी तरफ से कही थी कि सरकार की तरफ से एक सुगुफा हो सकता है, उससे निपटने के लिए तैयार रहना चाहिए। लेकिन अब सरकार ने पूरी स्थिति क्लियर कर दी है कि वन नेशन वन इलेक्शन की ज़रूरत है और इसके लिए कमेटी बनाई जाएगी, इस पूरे मामले में अध्ययन किया जाएगा। जाहिर बात है कि जिसे शिगुफा नीतीश कुमार कह रहे थे या उनके साथी दल समझ रहे थे, अब उन्हें इस पूरे मामले में बहुत ही गंभीरता से चर्चा करनी पड़ेगी और इससे निपटने के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा। चूंकि नीतीश कुमार खुद ये बात कह रहे थे, तो जाहिर बात है कि अब उन्हें इसकी काट ढूंढनी पड़ेगी कि ये पूरा मामला जो है ये पूरे देश से जुड़ा हुआ है और इसमें सबसे ज़्यादा अगर किसी को नुकसान होगा तो क्षेत्रीय पार्टियां होती है, क्योंकि क्षेत्रीय पार्टियों का जो प्रभाव होता है वो उनके अपने राज्यों में, उनके अपने शहरों में होता है, जबकि जो राष्ट्रीय पार्टियां जैसे बीजेपी है, कांग्रेस है, उनके लिए ये ज़्यादा असरदायक होगा, क्योंकि अगर कहीं पर भी इलेक्शन होगा तो आदमी जो वोट देने जाता है, मतदाता, वो सोचता है कि अगर देश में अगर कांग्रेस या बीजेपी को वोट दे रहा है तो राज्य में भी उसे वोट दे, अगर एक ही पार्टी की सरकार आएगी तो उसे फायदा होगा।
जी। बिल्कुल
तो जाहिर बात।
बिल्कुल सही बात है राजीव, आप नजर आगे भी बनाए रखिएगा। कुमार विक्रांत, आपका भी शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए।
एक ट्वीट, दो तस्वीरें, पहला संसद भवन, दूसरा इंडिया का मंथन। दो तारीखें, पहला 1 सितंबर, दूसरा 18 सितंबर। इन दो तस्वीरों और दो तारीखों में छिपा है सबसे बड़ा सियासी सस्पेंस, सबसे बड़ा सवाल कि क्या 2024 का समीकरण बदलने वाला है। गुरुवार दोपहर 3:18 पर संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी के 40 शब्दों के इस ट्वीट ने सियासी गलियारों में हलचल मचा दी। मोदी स्टाइल को डिकोड करने वाले भी नहीं जान पा रहे कि 18 सितंबर को संसद के विशेष सत्र में क्या होने वाला है। मुंबई में इंडिया गठबंधन की बैठक से ठीक पहले इस ऐलान ने विपक्ष को नए प्लान पर सोचने के लिए मजबूर कर दिया है। सवाल है कि क्या संसद के विशेष सत्र में वन नेशन वन इलेक्शन का बिल आएगा? क्या देश में लोकसभा और विधानसभा के चुनाव एक साथ होंगे? अगर ऐसा होता है तो 2024 के सत्ता की कुंजी किसके हाथ होगी? 2023 में 2024 के सबसे बड़े सवाल के मुद्दे पर है आज की सबसे बड़ी बहस।
जी हां, 2024 का यह सबसे बड़ा सवाल होगा, क्या यह मुमकिन है one nation one election, Lok Sabha और विधानसभा के चुनाव एक साथ कराए जाने की है तैयारी। आपके साथ मैं हूं समीर अब्बास और मेरे साथ मेरी सहयोगी निधि वसंदानी भी मौजूद हैं। कई खास मेहमान आज की इस बड़ी बहस को हमारे साथ कर रहे हैं ज्वाइन, जिसमें कई वरिष्ठ पत्रकार हैं, अलग अलग पार्टियों के नुमाइंदे हैं। लेकिन इस वक्त की सबसे बड़ी खबर आपको सबसे पहले बता दें, one nation one election पर कमेटी गठित हो गई है, यानी सरकार ने अपने कदम आगे बढ़ा दिए हैं। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अगुवाई में एक कमेटी गठित कर दी गई है जो कि कानूनी पहलुओं पर गौर करेगी। कमेटी सदस्यों पर थोड़ी देर में नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा, यह जानकारी भी सामने आ रही है। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को यह जिम्मा दिया गया है, उनकी अध्यक्षता में एक देश एक चुनाव के लिए कमेटी गठित कर दी गई है जो कि सारे प्रावधानों पर विचार करेगी और कानूनी पहलुओं पर भी गौर करेगी यही कमेटी। तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, one nation one election पर कमेटी गठित कर दी गई है। देखिए सरकार ने किस तरह से इसे लेकर, one nation one election को लेकर अपने कदम आगे बढ़ाए हैं, ये आपको समझना होगा। One nation one election पर कमेटी गठित, सरकार ने एक चुनाव पर कमेटी बना दी है। रामनाथ कोविंद देश के राष्ट्रपति रह चुके हैं, पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के नेतृत्व में इस कमेटी का गठन कर दिया गया है। कमेटी की रिपोर्ट के बाद सरकार निर्णय लेगी, ये बड़ी बात। संसद के विशेष सत्र से पहले रिपोर्ट आना संभव नजर आ रहा है, मुमकिन नजर आ रहा है। 18 सितंबर से विशेष सत्र शुरू होने जा रहा है। कमेटी इससे पहले इस पर हुए काम को भी देखेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी one nation one election का जिक्र कई बार कर चुके हैं। पार्लियामेंट्री कमेटी, इसके बाद देखिए एक देश एक चुनाव पर क्या करेगी कमेटी, ये आपको पहले बता देते हैं। चुनाव से जुड़े सभी पक्षों की राय ली जाएगी, राज्यों की चुनौती को समझेगी ये कमेटी, यानी राज्य में जो चैलेंजेस हैं उनको समझने की कोशिश की जाएगी। लागू करने का तरीका क्या होगा और इसकी टाइमलाइन क्या होगी, इस पर विचार करेगी ये कमेटी। संभावित अड़चनों पर मंथन किया जाएगा और सबसे अहम बात, कानूनी पहलुओं पर भी चर्चा की जाएगी। पीडीटी आचार्य साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, महासचिव रह चुके हैं लोकसभा के, जाने माने संविधान विशेषज्ञ हैं। जयशंकर गुप्ता जी हमारे साथ मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। अवधेश कुमार साहब हमारे साथ जुड़ रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार। शिवम त्यागी भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हमारे साथ मौजूद हैं और आदिल खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, प्रवक्ता हैं आम आदमी पार्टी के। लेकिन सबसे पहले पीडीटी आचार्य जी, मैं आपसे जानना चाहूंगा, क्योंकि अब सरकार ने ऐसा लगता है अपने कदम आगे बढ़ा दिए हैं, कमेटी गठित कर दी गई है पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में। वन नेशन वन इलेक्शन को अगर लागू किया जाता है तो हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को बताएं प्रोसेस क्या होगा, यह पूरी प्रक्रिया कैसे अंजाम दी जाएगी। आचार्य जी, मेरी आवाज मिल रही है आपको?
हाँ जी,
जी आचार्य जी, ये सबसे बड़ा सवाल अब ये कि रामनाथ कोविंद की अध्यक्षता में एक कमेटी का गठन कर दिया है सरकार ने, जो कि अपनी रिपोर्ट देगी। ये पूरा प्रोसेस कैसे अंजाम दिया जाएगा, कमेटी का क्या काम होगा, इस बारे में अगर सबसे पहले आप हमें बता पाएं।
देखिए, कमेटी जहाँ तक मैंने समझा है, कमेटी का काम जो है <clears throat> वो देखेंगे इसके प्रैक्टिकल जो एस्पेक्ट है, पहलू है, क्योंकि ये जो इश्यू है वन नेशन वन पोल, मतलब साइमल्टेनियस इलेक्शंस, parliament की इलेक्शंस और असेंबलीज के इलेक्शन एक साथ हो, यही है। और इस पर्पज़ के लिए असल में इस पर काफ़ी चर्चा पहले हुई है, लेकिन अभी इतनी अर्जेंसी से गवर्नमेंट आगे आ रही है और ये कमेटी का गठन किया है, वो कमेटी तो उसके प्रैक्टिकल चीज़ों को देखेंगे, क्योंकि साइमल्टेनियस इलेक्शंस जो है वो तो 1950s में और 60s में भी यही हुआ था
जी जी
जी
जी।
और parliament जल्दी भंग हो गया, उसके बाद वो सारा पैटर्न बिगड़ गया।
लेकिन सर, ये सरकार की तरफ से जो विशेष सत्र आगे बढ़ाया जा रहा है, पीडीटी आचार्य सर, जो विशेष सत्र आगे बढ़ाया जा रहा है 18 से 22 सितंबर तक, क्या उससे पहले कमेटी की रिपोर्ट आ जाएगी?
इसलिए वन नेशन,
और अगर नहीं आती है रिपोर्ट तो क्या फिर उसके बाद बिल पेश हो पाएगा रिपोर्ट के बिना?
देखिए, ये कमेटी का गठन शायद इसलिए किया गया कि इसके नेचुरली इसकी गहराई में इसको स्टडी करे और उसके बाद फिर इसके हमें रिकमेंडेशन दे। तो इसका ये मतलब है कि ये जो विशेष सत्र है इसमें तो मेरे ख्याल से नहीं होने वाला है, क्योंकि इतना आसान नहीं है ये, क्योंकि इसमें इश्यू क्या है, इश्यू है कुछ असेंबलीज ऐसे हैं जिनका कार्यकाल अभी शुरू हुआ है, तो इनको भंग करना पड़ेगा, तो उसके लिए तो कॉन्स्टिट्यूशन में प्रावधान करना पड़ेगा।
अच्छा, बिल्कुल। हम्म
और दूसरा, जो असेंबली का कार्यकाल अभी 2-3 महीने में ख़त्म हो रहा है उनका तो बढ़ाना पड़ेगा। मान लीजिए parliament का इलेक्शन मार्च अप्रैल में होता है, तो उस हालत में ये जो असेंबलीज है जिनका कार्यकाल अभी 1-2 महीने में ख़त्म हो रहा है उनको तो बढ़ाना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें उसके लिए तो कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करना पड़ेगा, तो इतना आसान नहीं है।
हम्म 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 हम्म।
और इसलिए मेरे ख्याल से इस जो विशेष सत्र बुलाया जा रहा है उसमें शायद ये आना मुश्किल लगता है।